Hello and welcome everyone, प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का jeet foundation classes में। और फाइनली जो हम लोगों को एमपी टेट से जुड़े हुए जितने भी स्टूडेंट हैं, जो वर्ग एक की परीक्षा में बैठ रहे हैं, जिनके पहले से ये कयास लगाए जा रहे थे कि एक मार्च से आप लोग के परीक्षाएं प्रारंभ कर दी जाएंगी, तो फाइनली एग्जाम का टाइम टेबल आ चुका है। अलग अलग डेट में अलग अलग एग्जाम है। सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि भैया कौन कौन से डेट में कौन कौन सी परीक्षाएं पड़ी हुई हैं और कितने शिफ्ट में ये परीक्षाएं संपन्न कराई जाएंगी। उसके तुरंत बाद जो सबसे महत्वपूर्ण सवाल है कि अब बचे हैं जो हमारे चंद दिन, उनमें तैयारी की रणनीति क्या रहे, किस तरीके से हम लोग को प्रैक्टिस करनी चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सके और अपने आप को सेफ जोन में डाल पाए। तो चलिए आज का ये वीडियो इसी पे डेडिकेटेड रहेगा। सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि कौन-कौन सी परीक्षाएं किस-किस तिथि को पड़ रही हैं। तो एक मार्च 2023, जैसा कि एक्सपेक्टेड था, एक मार्च से परीक्षाएं आरंभ हो जाएंगी। दो शिफ्ट में, सुबह नौ से साढ़े ग्यारह एक शिफ्ट होगा और फिर तीन बजे से लेकर दोपहर में साढ़े पांच बजे तक एक दूसरा शिफ्ट होगा। ढाई घंटे का पेपर होगा, मतलब 150 मिनट 150 प्रश्न आपके जीवन का फैसला करेंगे। ठीक है, तो टाइम मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल लेने वाला है, क्योंकि ढाई घंटों में ही आप लोगों को डेढ़ सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं। और सबसे खूबसूरत बात यह है दोस्तों कि नेगेटिव मार्किंग जो पहले से इंट्रोड्यूस था उसको इस बार हटा दिया गया है। तो बिल्कुल निश्चिंत होकर आप लोग को पूरे प्रश्न अनिवार्य रूप से हल करने हैं, सब में टिक लगा के आना है भाई। नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी हटा दिया गया है, तो निश्चिंत होकर आप लोग पूरा का कंप्लीट पेपर आप लोग अटेम्प्ट करेंगे। एक मार्च की अगर बात करें दोस्तों, एक मार्च को आप लोग का जो हिंदी भाषा है उसका पेपर है और दोनों ही शिफ्ट में हिंदी का ही पेपर रहेगा। दो मार्च की बात करेंगे तो फिर भैया भाषा में ही आप लोग का जो अंग्रेजी लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज है, उसका पेपर रहेगा। तीन मार्च को इंपॉर्टेंट पेपर आ रहा है आप लोग का गणित का। ठीक है, थोड़ा मैथ्स वालों को समय कम मिला है और वहीं केमिस्ट्री वाले देखेंगे तो उन लोगों को तो भैया भरपूर समय मिला है। ठीक है, चार मार्च को आप लोग का फर्स्ट शिफ्ट में जीव विज्ञान का पेपर है, सेकंड शिफ्ट में भी जीव विज्ञान मतलब बायोलॉजी का पेपर है। पांच मार्च को फर्स्ट शिफ्ट में आप लोग का कॉमर्स का वाणिज्य का पेपर है और सेकंड शिफ्ट जो कि तीन बजे से साढ़े पांच बजे होगा उसमें इतिहास का पेपर है। पूरा पेपर सीबीटी मोड में होने वाला है। सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में होगा, तो तैयारी कर लेना भाई। शुरू में एक दो मॉक टेस्ट जरूर लगा के देख लेना ढाई ढाई घंटे का, क्योंकि बहुत मैटर करता है एग्जाम में। फिर पांच सात क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाएंगे अगर आप डायरेक्ट जाके टेस्ट देंगे सीबीटी में, तो बहुत मैटर करता है। तो मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, आप सभी लोग एक दो बार जरूर कंप्यूटर पे बैठ के ढाई घंटे का एक आध मॉक टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना। कितने सवाल बनेंगे वो नहीं, आप टाइम कैसे मैनेज करेंगे उसके लिए मैं ये बोल रहा हूं, क्योंकि एग्जाम में आप जाके सीधे एक्सपेरिमेंट नहीं किया जाता है। ठीक है, अपनी तलवार उलवार में पहले नोक लगा लीजिए, सीधे युद्ध में कूदोगे और उसके बाद बोलोगे अरे यार हमारा तो तलवार में भोथरा निकला, तो फिर कहानी खराब हो जाएगी। फिर उसके बाद देखिए दोस्तों, जो पांच मार्च छह मार्च को आप लोग को फर्स्ट शिफ्ट में संस्कृत भाषा, सेकंड शिफ्ट में दो प्रमुख पेपर हैं, एक उर्दू का और दूसरा है आप लोग का फिजिक्स PGT का पेपर। ये सारे पेपर PGT वर्ग एक के लिए है ना। नेक्स्ट है सात मार्च का दिन, जिस दिन फर्स्ट शिफ्ट में भूगोल रहेगा और सेकंड शिफ्ट खाली जा रहा है, ठीक है। आप देखिए आठ मार्च चूंकि होली का त्योहार है, जो कि बहुत बड़ा त्योहार है, तो आठ और नौ मार्च दो दिन का यहां पर छुट्टी लग रहा है। और दस मार्च को सीधे आप लोग का गृह विज्ञान और अर्थशास्त्र नौ से साढ़े ग्यारह बजे की टाइमिंग में, और वहीं तीन बजे से साढ़े पांच बजे की टाइमिंग में कृषि और समाजशास्त्र का पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। फाइनल पेपर होगा आप लोग का ग्यारह मार्च के दिन, जो कि आखिरी दिन रहेगा आप लोग के PGT का। ये पूरा का पूरा जो एंट्रेंस कंडक्ट हो रहा है टेट का, ठीक है, उसमें फर्स्ट शिफ्ट में राजनीति विज्ञान और सेकंड शिफ्ट में आप लोग का रसायन विज्ञान रहेगा। तो याद रखेंगे केमिस्ट्री वालों को एक अच्छा खासा समय मिला हुआ है। अब मुद्दा यह है कि एग्जाम टाइम टेबल को अब एकदम दिमाग में आप लोग छाप लीजिए, ये नहीं क्योंकि इतने सारे पेपर अलग अलग डेट में है ना, तो कई बार कई स्टूडेंट ऐसे एक दो केस आ ही जाते हैं कि टाइमिंग मिसमैच हो जाती है, और ये टाइमिंग का मिसमैच होना आपके करियर के साथ ना बहुत बड़ा खिलवाड़ कर सकता है। तो एकदम अपने टाइम को, अपने शिफ्ट की टाइमिंग को कि कब फर्स्ट शिफ्ट में है कि सेकंड शिफ्ट में है, किस दिनांक को है, ये आपको एकदम कंठस्थ रहे। और अब बात करते हैं हमारे सेकंड की, जो सवाल था कि रणनीति क्या रखें। तो रणनीति बड़ा सिंपल सा है, जितना अभी तक आपने पढ़ा है दोस्तों वो सबको आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन लगाइए। और जहां तक science, फिजिक्स और केमिस्ट्री वाले जो स्टूडेंट्स हैं, मैंने ख्याल से केमिस्ट्री में तो मैंने एक एक सिंगल सिंगल चैप्टर के अलग से एमसीक्यू क्वेश्चन पर टेस्ट वाइज डाल रखे हैं, ठीक है, तो आप उनसे पढ़ सकते हैं, एक अच्छी तैयारी हो जाएगी, उसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं, तो आप लोग पूरे सवाल अटेम्प्ट करेंगे। बाकी रहा सवाल मैराथन क्लासेस का, तो मैं बहुत जल्दी कोशिश करूंगा जितना भी हो सके आप लोग के ये दो पेपर के मैराथन क्लासेस भी इंट्रोड्यूस किए जाएं। सिलेबस ऑलमोस्ट डन करते हुए हम लोग मैराथन में जाएंगे और एक अच्छा रिवीजन करते हुए निकलेंगे, ताकि हम लोग पूरी तरह से श्योर सिलेक्शन की ओर आगे बढ़ें। तो आप सभी को, जितने भी स्टूडेंट हैं अलग अलग स्ट्रीम से रिलेटेड, आप सबके फाइनली एग्जाम डेट आ चुकी हैं, धड़कनें बढ़ चुकी होंगी और एक सफल रणनीति के साथ अब आप तैयारी में लग जाइए, क्योंकि इस बार आखिरी बार चूकना नहीं है यार, ये वाला आप लोग को अपने अंदर एटीट्यूड रखना है। बाकी आप सभी विद्यार्थी जो भी खूब मेहनत कर रहे हैं, लंबे समय से लगे हुए हैं, क्योंकि ये वैकेंसीज हर साल आती नहीं है, ठीक है। 2018 के बाद आप समझिए कि 2023 में पेपर होने जा रहा है, तो ऐसी वैकेंसीज को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, 110% ग्रैब करके रखना है, अपने आप को सेफ जोन में रखना है। बाकी आप सबको ढेरों शुभकामनाएं, खूब मन लगा के पढ़ाई कीजिए, अब की बार आखिरी बार पोस्ट लेके रहेंगे यार, ठीक है। ऑल the very best, जय हिंद।